जय श्री श्याम। जब आपकी लाइफ में आपको सारे रास्ते बंद मिल जाएँ, आपको कुछ भी समझ ना आए कि बहुत कुछ कर लिया पर कोई भी काम नहीं आ रहा है, कुछ भी समझ नहीं आ रहा है कि अब मैं लाइफ में क्या करूँ, तो जो उपाय मैं आपको बताने जा रही हूँ, आप एक बार लाइफ में उसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक्चुअली आज ये वीडियो बनाने का एक सीधा सा मतलब है कि अभी कुछ दिन पहले एक लेडी से मेरी मुलाकात हुई, वो बहुत ही ज़्यादा परेशान थी। मैं कोई बहुत बड़ी ज्ञानी नहीं हूँ, कोई बहुत बड़ी पंडित नहीं हूँ, बस थोड़ा बहुत ज्ञान, थोड़ी बहुत नॉलेज जो मुझे मिल गई और जो मेरे बाबा का प्यार मुझे मिल गया ना, उन पर जो विश्वास मिल गया, जो जो मुझे बाबा श्याम से मिला है ना, बस उसी विश्वास पर मैंने उन्हें बोल दिया कि आप ऐसा करो दीदी, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। और कल रात में उनका मेरे पास मैसेज आया तो मुझे ऐसा लगा कि अगर इनका काम बना है तो मुझे इस पर एक वीडियो बनानी चाहिए ताकि बाकी लोगों को भी इससे आराम मिले। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो बहुत कुछ ट्राई कर रहे हैं, पूजा पाठ भी कर रहे हैं, यहाँ तक कि तंत्र मंत्र भी कर रहे हैं, लेकिन उनके काम नहीं बन रहे हैं। बिल्कुल लाइफ से बिल्कुल निराश हो चुके हैं। कुछ तो ऐसे हैं जो बिल्कुल आप ये समझ लीजिए कि बिल्कुल वो सोच रहे हैं कि वो क्या करें कि उनकी ये लाइफ ही खत्म हो जाए। तो एक बार अपनी लाइफ में ऐसा कुछ भी करने से पहले सोच लीजिएगा कि जब कोई आपका साथ नहीं देता है ना, तब मेरा बाबा आपका साथ देता है। भले ही आप मेरे बाबा को मानते हो, जानते हो, इससे मतलब नहीं है, उसका नाम ही काफी होता है। हो सकता है बहुत सारे लोग हैं जो बाबा श्याम को नहीं जानते हैं, जो बाबा श्याम को नहीं मानते हैं। मैं नहीं कहती कि आप मेरे बाबा को जानिए, आप मेरे बाबा को मानिए, लेकिन आप जब सब जगह से हार जाओ ना, तब एक बार इस हारे के सहारे के शरण में जरूर आना। जरूरी नहीं है कि इसके लिए आप खाटू ही जाओ। आप जहां पर भी रहते हो ना, वहीं पर आसपास आपको कोई ना कोई मंदिर जरूर मिल जाएगा। आप अपने मोबाइल पर सर्च करके देख लीजिए बाबा श्याम का मंदिर आपके शहर में कहाँ पर है। और ऐसा नहीं है, आजकल बाबा श्याम का मंदिर आपको हर जगह पर मिल जाएगा। आपको कुछ काम अपने लाइफ में करने हैं, आप इसे बस ये समझ के मान लीजिए कि जैसे आपको कोई भी पूजा पाठ बता देता है तो आप उसको करते हो ना अपनी लाइफ में कि चलो इससे ही शायद मेरा काम बन जाए। तो ये वीडियो अगर आप तक पहुंचे तो आप बस यही सोच लीजिएगा कि हो सकता है कि आपकी लाइफ में रास्ता खुल जाए। आप ऐसा सोचकर ही इसे कर लीजिएगा, मेरा बाबा आपका काम बना देगा, इतना मुझे विश्वास है।
आपको सिर्फ़ इतना करना है कि आपको सबसे पहले क्या करना है कि आपको बाबा की अरदास लगानी है। मैंने अरदास पर एक वीडियो बना रखा है। आपको कुछ नहीं करना है। अपने घर के पास अगर मंदिर है बाबा श्याम का तो ठीक है। अगर बाबा श्याम का मंदिर नहीं है तो आप अगर गूगल से बाबा श्याम की एक पिक्चर निकलवा सकते हो तो आप पिक्चर को निकाल लो और उसे लैमिनेशन करवाकर अपने घर के मंदिर में रख लो। और बस बाबा पर इत्र चढ़ाना, मेरे बाबा को इत्र बहुत पसंद है। बाबा की जैसे आप पूजा करते हो, उसी तरह आपको नॉर्मली पूजा करनी है और आपको ग्यारह रुपए की अरदास लगानी है। आपकी जो भी इच्छा है, आपको उस इच्छा को एक पर्ची पर लिखना है। पर्ची पर लिखने के बाद आप एक नारियल में मौली के साथ में ग्यारह रुपए लगाकर अपनी उस पर्ची जिसपे आपने अपनी इच्छा लगी, लिखी है, उसको आप नोट कर देना। और हर नोट पे बस आप बाबा से बोलते जाना, हरे का सहारा बाबा श्याम हमारा, हरे का सहारा बाबा श्याम हमारा, और आप अपनी इच्छा बोलते हुए जाना। अपनी इच्छा बोलिएगा, जो आपकी इच्छा है, आप मंदिर नहीं मिल रहा है, कोई बात नहीं, आप अपने घर के मंदिर में ही इस अरदास को लगा दीजिए और रख दीजिए। उसके सामने सुबह शाम आप दीपक जलाइएगा और आप पाँच भजन पाँच भजन, ज़्यादा नहीं, सिर्फ़ पाँच भजन, ज़रूरी नहीं है कि आप पूरे पूरे ही बाबा को सुनाइए, लेकिन नियम बना लीजिए कि दोनों टाइम सुबह शाम आपको सिर्फ़ पाँच मिनट देने हैं। आप भले ही दो दो मुखड़े एक एक लाइन ही गाइए, आपको पाँच भजन बाबा को सुनाने हैं। आजकल तो यूट्यूब पर भी चल रहा है और शायद ही कोई हो जो बाबा के भजन नहीं जानता हो। अगर आप नहीं जानते हैं तो आप यूट्यूब पर सुन लीजिए। श्री कृष्ण के भजन और बाबा के भजनों में कोई फ़र्क नहीं है, दोनों एक ही हैं। उन्हीं का, कृष्ण भगवान का ही दिया हुआ वरदान है कि आज बाबा मेरा बाबा श्याम है। तो आप बाबा को पाँच भजन सुबह शाम सुनाना शुरू कर दीजिए और इत्र की सेवा, आपको क्या करना है, जब आप अरदास लगाएँगे ना तो आप तीन इत्र की शीशियाँ लेकर आएँगे। तीन इत्र की शीशियाँ लेकर आएँगे जिसमें दो शीशी आप बाबा के सामने चढ़ा देंगे और अपनी इच्छा को बोलेंगे और जो तीसरी शीशी है ना उसे आप बाबा पर मत चढ़ाइएगा और इतना बोल दीजिएगा कि बाबा जिस दिन मेरी ये इच्छा पूरी हो जाएगी ये तीसरी शीशी भी आपके पास चढ़ा कर जाऊँगा या जाऊँगी। आपको इतना करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट काम, आप अपना नियम बना लीजिए। आप जैसे ही सुबह उठकर किसी भी काम के लिए घर से बाहर जा रहे हैं, घर के बाहर जब आप पैर निकालिए ना तो एक जयकार लगाइए, हारे के सहारे की जय, हारे का सहारा बाबा श्याम हमारा। और बस ये सोच लीजिए और बोल कर जाइए बाबा को। अपने घर के मंदिर में आपने जो लेमिनेशन कराई हुई फोटो रखी है, ज़रूरी नहीं है कि आप मार्केट से खरीद कर लेकर आइए, आप बस उस तस्वीर को बोल कर ही इतना ही बोल कर जाइए कि बाबा मैं इस काम से जा रहा हूँ या जा रही हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ, मैं जा सिर्फ़ अपने पैरों पर रही हूँ, जो कुछ भी करना है वो आपको ही करना है, मैं आपके ही भरोसे पर जा रही हूँ या जा रहा हूँ। बस आप इतना बोलकर एक जयकार लगाकर घर से बाहर निकल जाइए। आप जिस काम के लिए जा रहे हो, अगर वो आपका काम नहीं बनता है तो आप मुझे सौ गालियाँ सुना लेना भाई, और इससे ज्यादा मैं क्या बोलूं। लेकिन मैं इतना जानती हूँ कि जो मेरे बाबा का नाम लेकर काम करने के लिए निकलेगा उसका काम कभी असफल नहीं होगा। जय श्री श्याम।